उसमें से पहला सूत्र में बात शुरू करता हूँ मैंने पिछले कुछ वर्षों में काम करते करते ये सूत्रों को किताब में भी लिख डाला है मने किताब बना दी है बागवट सहिता जो है मने बागवट जी की अश्टांग हिरदेम और अश्टांग संगरम इनके सूत्रों को collect करके, select करके, तीन भाग में एक पुस्तक बनाई है, part 1, part 2, part 3, अश्टांग हिर्दियम, भाग 1, भाग 2, भाग 3, मूल लेखक, भाग भट्टे जी हैं, मैंने सिर्फ selection किया है, और selection के साथ, आज के हिसाब से उसको थोड़ा विशलेशित किया है, जैसे मै एक उधारन दू, तो आपको मेरी बात समझ में है, एक सूत्रों नों ने लिखा कि भोजन को बनाते समय, इसको माताएं बहने सब बहुत ध्यान से सुने, पुरुष भी सुने तो अच्छा है, भोजन को बनाते समय, पवन का इसपर्ष, और सूरिका प्रकाश, अगर नहीं मिला, किसको? भोजन को, वो भोजन कभी नहीं करना, क्यों? ये भोजन नहीं विश है, कहना क्या चाहते हूं? और आज के हिसाब से विशलेशन करें, सन 2007 के हिसाब से विशलेशन करें, अब तक मैंने जो बोला, वो बागवट जी का हिस्सा था, अब जो वो बोल रहा हूं, वो मेरा हिस्सा है बागवट्ट जी कह रहे हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें क्योंकि प्रेशर कुकर एक ऐसी तक्नीक है जिसमें भोजन बनाते समय ना तो सूरी का प्रकाश जा सकता है ना पवन का इस परश उसको मिलेगा फिर मैंने वेग्यानिकों से बात की कि ये भोजन बिश है ऐसा बागबटी जी कहते है आपका क्या कहना है तो हमारे देश में CDRI नाम की एक बड़ी लेबोरेटरी है Central Drug Research Institute वहाँ के दो साइन्टिस्टों ने कहा कि यार काम तो हमने करके देखा है बात सही है बागबटी जी मैं कहता हूँ ये टीवी पे बोलो तुम चाहो तो बोलो मैंने का आपकी रिसर्च क्या कहती है वो ये कहते हैं कि ये जो प्रेशर कुकर है ज्यादा से ज्यादा या 99% ऐल्यूमिनियम के बने हुए है और वो ये कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मैटल अगर कोई है तो अल्यूमिनियम ही है 18 साल का रिसर्च ये कहता है कि अगर इस अल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर का खाना बार बार आप खाते जाओ तो गारेंटी है कि आपको डाइविटी, अस्थमा, टीवी अर्थराइटिस, ब्रॉंकाइटिस भी होने की पूरी संभावना है और सबसे ज़्यादा टीवी होने की संभावना है तो उन्होंने का 48 बीमारियों को हम डिटेक्ट कर चुके हैं जो प्रेशर कुकर के खाने से ही होती है और उन्होंने का सबका जीवन कम होता है और जीवन की शक्ती कम होती है प्रतिकारक शक्ती कम होती है और रोग बहुत जल्दी उनको आते है मैंने ये तै कि पता करो कि ये अल्यूमिनियम कब से आया तो पता चला 100-100 साल पहले आया कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया अल्यूमिनियम के बरतन बनाने का वो जेल के कैदियों के लिए ही आया और उनका ये तै हुआ था कि जेल के कैदियों को अल्यूमिनियम के बरतनों में ही भोजन दिया जाए क्योंकि ये सब भारत के करांतिकारी है और अंग्रेजों को इन्हें मारना है उस जमाने में आप जानते हैं जेल में कोई भी होता था तो वो क्रांटिकारी होता था बगत सिंग हो या उदम सिंग चंदरशेकर हो या आश्फा कुला, राजिदनात लाहडी हो या ठाकुर रोशन सिंग ये सब तो क्रांतिकारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमाने इनको जान बूच कर अल्यूमिनियम के बरतन में ही खाना देना है ताकि ये जल्दी मरें या मरने की स्थती में आ जाए तो समझ बूच कर अंग्रेजों की सरकार ने aluminium के बरतन इस देश में introduce किये अब परिणाम क्या हुआ? अंग्रेज तो चले गए लेकिन जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन aluminium के बरतनों में ही दिया जाएगा और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया और हमारे घरों से ज़्यादा गरीबों के घर में आ गया ज़्यादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे aluminium के बरतनों में ही बन रहे है और वो बिचारे बिना जाने बूझे ट्यूबर कलोसिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के शिकार हो रहे मैंने उधारन के लिए आपको समझा दिया कि प्रेशर कुकर का भोजन नहीं करना क्योंकि ये जहर है एक और चीज है अपने घर में रेफ्रिजरेटर और एक तीसरी चीज है अपने घर में माइक्रोवेव ओवन इसमें भी सूरी का प्रकाश नहीं जा सकता इन में रखा हुआ पकाया हुआ भोजन विश है तो ना करें आप कहेंगे जी हम तो करेंगे हम तो छोड़ नहीं सकते प्रेशर को करको हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोवेव ओवन को क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है तो मैं उनसे पूछता हूँ ठीक है समय बचता है तो बचे हुए समय का क्या करती है तो ज़्यादातर माताओं बेहनों का उत्तर है सास भी कभी बहु देखते है और फिर मैं जब उनको समझाता हूँ कि ये जो आपने आदा घंटा या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में ये आपका घंटों घंटों हॉस्पिटल में खराब कराएगा तब नेट रिजल्ट क्या वही शूनिक का शूनिक प्रेशर कुकर एक ऐसी टेकनोलजी है जो खाने को जल्दी पकाती है ये है सीधा सा मतलब अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये प्रेशर कुकर क्या करता है जो भोजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर औ अत्रिक्त दबाव डालता है, ये है प्रशर, प्रशर मने दबाव, और ये अत्रिक्त दबाव कहां से आता है, प्रशर कुकर में आपने दाल गाली, उपर से पानी डाला, थोड़ा हल्दी मसाले डाल कर बंद करके रख दिया, अब उसमें वो एक सीटी लगा दी, वो सीटी लगाई यही सबसे खतरनाक चीज है, पूरे प्रशर को करके, सीती लगाते ही क्या करता है, नीचे से गर्म और उपर से भाप का दबाओ, किस पर, दाल पर, चावल पर, सबजी पर, ये दबाओ डाल के होता क्या है, एक दाल को तोड़ कर दो तुकड़े, जिसको दुईदल क कहते हैं, जेहन समाज के लोग तुरन समझ में आ जाएंगे, दुईदल, तो ये दाल जो है ना फट जाती है, वो दाल दरक जाती है, और पानी इतना गरम होता है, तो उबल जाती है, पकती नहीं है, उबलती है, पकना और उबलने में अंतर है, उबल गई है, और उसका सफ तो आपने खाल लिया तो आपने कहां पकी हुई दाल का बाखिया खाली। तो आप जानते हैं अरहर की डाल को खेत में पकने में कम से कम साथ से आठ महीने लगता है। क्यों? अरहर की डाल में जो कुछ भी है जिसको आप न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं, माइक्रो न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं, खेत की मिट्टी में कैलशियम है, खेत की मitटी में iron है खेत की मitटी में silicone है, cobalt है zipton है, zone nourSHin है, ये सब micronutrients खेत की मitटी में है, ये पॉधे की जड़ में आते हैं, जड़ से तणे में आते हैं, तणे से फल में आते हैं, इस पूरी क्रिया में बहुत समय लगता है तो इसलिए दाल को पकने में समय लगता है आप दाल क्यों खाना चाहते हैं? आप दाल खाना चाहते हैं प्रोटीन के लिए प्रोटीन कहां से आएगा? ये जो माइक्रो नूट्रियंट्स का कलेक्शन दाल में इकठा है इनके तूट जाने पर, बिखर जाने पर में लगेगा और डाल जब डिजॉल्व होगी तब उसके प्रोटीन सापको मिलेंगे भोजन में इसली आप डाल खा रहें ताकि आपको प्रोटीन की कमी पूरी हो कुछ विटेमिंस आपको चाहिए कुछ प्रोटीन्स आपको चाहिए कुछ और दूसरे अंशाफ को चाहिए तो आयरुवेद का नियम बिलकुल सीधा है कि दाल जादा देर में पकी है तो घर में भी जादा देर में पके अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुजर्ग थे वो कितने बड़े वेग्यानिक थे झाल